चोटा सा एक उधारन यह दे सकते हैं कि घराने जो थे वो एक स्टेट होती राज्ये होते हैं राज्तान, उत्रपरदेश, मद्यपरदेश इस तरीके से वो उस वक्त जिस कला परफूली थो रही थी या बन रही थी उस वक्त ये ट्रडिशन बने कि ये घराना है उसके कुछ और मिलेगा, रेतिले ही चले जाएं उसी तरीके से मुझे अपने जैपूर के बारे में ये कहना कि जैपूर घराने में शुरू से ये रहा कि एक तेज प्रवर्ती का एक सोच विचार से रहा और मंदिरों में क्योंकि हमारे मुगल शाषन तो हुआ ही नहीं, तो वो तब भी था और वो चलता चला गया और एक और कहते थे कि जितने बोल आप मुझे बोल रहे हैं या जो कथा आप मुझे कहरे हैं वो करके दिखाओ इसी को कहते है कथा कई सो कथा क्यला है तो वो उसकी सफाई और उसकी तैयारी और हमारे जो भावपक्ष चैपूर घराने क विशेष्टा मेरे को जो लगती है अब मैंने इतने सालों में जो महसूस किया वह मुझे ऐसा लगा कि हमारे हम शिंगारिक्ता के साथ भक्ति का बहुत ओत्परोत रहा है उसको मिला के रखा धार्मिक्ता की बात आते हैं तो धार्मिक्ता को हम लोगों के को ऐसा समझाया ग उतार लियो और खाय लियो दहद की मे initiati की अधी कंध की और दूड को भी बिखेर दियो और कड़ लियू राधनżaत तब ग्नवाल इस अब भागगतागे दया मैंने तया प्रजा के नाचने लागे कितर गे इतली टाई एक ठीए नाक के पास तुम हो बाल गौपाल लाला हमको आता तरस तुम पे कि तुम इससे कहा लड़ने आ गयो लास्ट में लाइन आ रहे हैं कि अब आहु जानों तुम हो कृष्ण अवतार प्रभु जी तुम कृष्ण नहीं अवतार हो प्रभु जी के तो यह दोनुग बाते हैं जो है ना परसपर वो हमें सिखाई और समझाई जाती है तो इसलिए उसका प्रेजन्टेशन या उस भाव पक्ष को इस तरीके से रखते हैं हमारे पत्संचालन लडियां यह सब चाले जैसे पल्टे लेवांट करते हैं तो लेकारियां भी करते हैं आला कि ऐसा नहीं कि जैसे ताती तीतत आतीतत मूल मंत्र है जो हर घराना और हर परंपरा करता है तो लेकिन वह यह कि आपके टेस्ट की बात है कोई ज्यादा तीखा खाना पसंद करता है कोई थोड़ा मीठा पसंद मिला लेता है तो ऐसा भी ली बात है यह